नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज हम इस वीडियो में रिमाइंडर थ्योरम के ऊपर जो क्वेश्चन है उनकी प्रैक्टिस करते हैं फटाफट। रिमाइंडर थ्योरम क्या थी, मैंने उसके जो कंसेप्ट थे, जो मोटा मोटा पॉइंट था, वो मैंने आपको बता दिया लास्ट वीडियो में, तो आप देख सकते हो। तो सबसे पहला क्वेश्चन है फाइव की पावर सेवेंटी वन प्लस में फाइव की पावर सेवेंटी टू प्लस में फाइव की पावर सेवेंटी थ्री प्लस में फाइव की पावर सेवेंटी फोर प्लस में फाइव की power seventy five is divisible by which of the following number. ये जो संख्या है, ये ये जो संख्या है इन नंबर्स में से कौन से ऑप्शन से ये पूरी पूरी डिवाइड हो रही है, तो ये हमें बताना है। तो सबसे पहला कंसेप्ट क्या है, इसमें से हम 70 जो वन है, फाइव की पावर सेवेंटी वन, वो तो सब में ही है, तो वो उसको तो उसको हम कॉमन निकाल लेते हैं। फाइव की पावर सेवेंटी वन ये हो गया कॉमन, तो यहाँ बच जाएगा वन प्लस में फाइव की पावर यहाँ पे बन जाएगा एक, पाँच बच जाएगा, यहाँ पे बच जाएगा भैया दो, तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, यहाँ पे बच जाएगा क्या, यहाँ पे तीन बचेगा ना, मतलब यहाँ पे सेवेंटी फोर है, एक सेवेंटी वन पावर चली जाएगी तो तीन पाँच बचेंगे, पाँच पाँच फाइव इंटू फाइव है twenty five, five twenty five into में फाइव वन ट्वेंटी फाइव, और लास्ट में बच जाएगा छः सौ पच्चीस। ओके जी, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद कुछ नहीं करना, बस हो गया क्वेश्चन सोल्व। इनका प्लस कर दो थर्टी, और ये कितना बन जाएगा, आ, इनका प्लस कर दो, तो प्लस करने के बाद क्या आएगा, ये 625 है, 625, 725, 725 में 25 जोड़ेंगे, 725 में 725 में 25 जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, 750, 750 में 25 जोड़ दो 75, 5 और जोड़ दो 780, 781, 781 हो जाएगा। अब ये संख्या देखो, इसको देख लो, ये जो संख्या है ये इनमें से किससे डिवाइड है, जिससे भी डिवाइड होगी तो ये पूरी संख्या क्या है उस नंबर से डिवाइड होगी। तो कैसे करना है, सबसे पहले 71 को ही उठा लो, 781 इसको काट देते हैं तो ये कट जाएगा सेवेंटी वन, ठीक है, बच जाएगा सात, अच्छा ये कट गया, ग्यारह पे कट गया भाई, इकहत्तर एकम इकहत्तर, फिर बचेगा सात, फिर इकहत्तर पे एक भी कट जाएगा तो ग्यारह, ग्यारह पे कट जाएगा मतलब, ठीक है, रिमाइंडर आएगा जीरो। कहने की बात है अब यहाँ पे, होप आपको ये कैलकुलेशन समझ में आई। कहने की बात ये है, फाइव की पावर सेवेंटी वन इंटू में सेवन एटी वन जो ये हमने प्लस किया, ये कम्प्लीटली सेवेंटी वन से कटेगा, क्योंकि आप देखो काट के सत्तर इकहत्तर एकम इकहत्तर, फिर भैया ये सात बच जाएगा, फिर इकहत्तर एकम इकहत्तर, तो रिमाइंडर आएगा जीरो। कहने की बात है इस संख्या को फाइव सेवेंटी वन इंटू में सेवन एटी वन को हम इकहत्तर से डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर आएगा जीरो। तो if a number P is divisible by दो से, एक नंबर पी है वो दो से भाग है, एंड अनदर नंबर है क्यू वो तीन से भाग है, then which of the following is true, इनमें से कौन सी सही है। P into Q is divisible by six, हाँ पी इंटू क्यू तो क्या है, इज डिविजिबल बाई सिक्स, बिल्कुल भैया ये तो सिक्स से डिविजिबल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आप एक चीज़ देखो, दो और तीन क्या है, ये नंबर कैसे हैं, ये को प्राइम नंबर है। को प्राइम नंबर है बोले तो इनका H C F, co prime number में क्या होता है, एच सी एफ जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर एक होता है। तो यहाँ पे हम p इंटू क्यू करेंगे तो दो गुना में तीन कितना आएगा, छः, और छः से p इंटू क्यू बिल्कुल डिविजिबल है। P प्लस क्यू करोगे कितना आएगा, पाँच आएगा, वो छः से डिविजिबल नहीं होगा, छः से पाँच कहाँ से डिविजिबल हो जाएगा, P प्लस क्यू करोगे डिविजिबल बाई पाँच नहीं होगा भैया, P प्लस क्यू पाँच आएगा, P प्लस क्यू ये इंटू में होगा भाई, P प्लस में क्यू कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, वो छः से कहाँ डिवाइड हो। कहने की बात यह है कि को प्राइम नंबर हमारे दो और तीन है और इनका जो प्रोडक्ट है वो डिविजिबल बाई सिक्स बिल्कुल सही है, ए ऑप्शन हमारा ठीक हो जाएगा, P into Q is divisible by six. उसके बाद है ये क्वेश्चन, ऑन डिवाइडिंग ये number by a certain number, किसी नंबर से डिवाइड करने पर the question is three three six one one आता है एंड द रिमाइंडर ये बचता है। तो डिवीजर बताना हमें, तो डिवीजर ज़्यादा मुश्किल थोड़ी है, मैंने पीछे स्टार्टिंग में ही जो रिमाइंडर थ्योरम वाली जो वीडियो है उसमें मैंने कंसेप्ट बताया था, अगर वो आपको ध्यान है तो आप आराम से कर लोगे। क्या था वो, डिविडेंट, सर्दी में लिखा भी नहीं जाता, dividend is equal to divisor गुना में क्वोशेंट, ओके भाई, प्लस में रिमाइंडर, ठीक है। तो आप इससे आराम से कर लेते, कैसे करना है देखो, eight six seven five one two three, okay जी, उसके बाद इज इक्वल टू डी, जो हमने निकालना है डिवीजर, है ना, डिवीजर निकालना है, इनटू में हमने निकलना है यहाँ पे क्वेश्चन, ओके जी, ओके, प्लस में रिमाइंडर, तो कर दो भैया, ये डिवीजर डी इंटू में क्वेश्चन हो जाएगा three three six one one plus में रिमाइंडर हो जाएगा थ्री फोर एट फाइव हो जाएगा। अभी सोल्व नहीं होगा क्या? अभी क्या करना है ना, इसको सोल्व करने के लिए सबसे पहले इसको उठा के इधर ले आओ, तो इसको उठा के इधर लाएंगे तो तेरह में से पाँच गए, क्या आएगा, तेरह पे से पाँच गया आठ आएगा, मतलब कुछ भी संख्या है यूनिट डिजिट उसका आठ आएगा, ओके जी। उसके बाद उसके बाद हमारा d इंटू में three three six one one, अब ये बच गया, राइट। अब आप एक बात बताओ, इसमें भी यूनिट डिजिट क्या है, आठ आना चाहिए। आठ क्यों आना चाहिए, बात तो ये है क्योंकि आठ आएगा तभी तो भैया वो कम्प्लीटली डिवाइड करेगा, वरना अगर यूनिट डिजिट आठ नहीं आएगा तो दिक्कत हो जाएगी। तो तभी तो मतलब और जो हमारा क्वेश्चन है वो परफेक्ट क्वेश्चन बनेगा। कहने की बात है यहाँ पे हम क्या डिवीजर में डी में क्या रखें कि इसका जो मल्टीप्लाई करें तो यूनिट डिजिट आठ आए। तो कहने की बात है यूनिट डिजिट आठ आएगा तो हमें डिवीजर बताना है, तो ये तो डी ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गया। उसके बाद क्या, उसके बाद यहाँ कोई भी नंबर है, लेट हम माइनस कर ही लेते हैं, कोई भी नंबर क्या है, ये कितना है, छियासी लाख पिचहत्तर हज़ार एक सौ तेईस है। हमें माइनस करना था इसमें से ये चौंतीस पिचासी, तो आप इक्यावन तेईस में से चौंतीस पिचासी माइनस कर दोगे तो क्या आएगा, एट सिक्स सेवन, तेरह में से पाँच गया आठ और ग्यारह में से आठ गए तीन, और दस में से चार गए छः और और पाँच में से चार गया एक, छियासी इकहत्तर छः सौ अड़तीस आ गया। अब इसको डिवाइड करना है तैंतीस सौ, ये तैंतीस हज़ार तैंतीस हज़ार छः सौ ग्यारह से, और हमें डी निकालना है तो निकाल दो। अब हमारे पास तीन ऑप्शन बच गए हैं, ये तो एलिमिनेट हो ही गया था, मैंने बता दिया भाई डी यहाँ पे क्या आएगी, कहने के बाद डिवीजर हमारा यहाँ पे क्या मल्टीप्लाई करेंगे कि डिवीजर हमारा आठ आएगा। भाई यहाँ पे ऐसी कुछ संख्या मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी ना, तभी तो आएगा ना। अब आप यहाँ पे देखो कि क्या करें, इसको सोल्व कर रहे हो, इसको देखो तैंतीस दूनी छियासठ, ठीक है जी, और तैंतीस तीय तो ज़्यादा हो जाएगा अगर इसको काटें तो, तो ये कट जाएगा, दो पे कटेगा, ठीक है, है ना। उसके बाद इसमें से कुछ क्या बचेगा, छियासठ जाने के बाद, छियासठ लाख जाने के बाद क्या बचेगा इसमें, तो ये कुछ एक लाख समथिंग बचेगा, one lakh ninety seven thousand के अप्रोक्स कुछ बचेगा। तो ये फिर किस पे जाएगा, तैंतीस, तैंतीस पे तो जाएगा ही जाएगा। उसके बाद ये हो गया एक लाख पैंसठ हज़ार, ये बनेगा एक लाख नाइन्टी सेवन थाउजेंड। छः पे करके देख लेते हैं यार, छः एक बार छः तीन अठारह, ये तो ज़्यादा हो जाएगा, मतलब ये पाँच पे जाएगा। तैंतीस की जब हम इस, इस, इसको हम पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो समथिंग वैल्यू आएगी one lakh sixty five thousand. अगर छः पे करेंगे तो ये आएगी one lakh ninety eight thousand, जो इस टर्म से क्या है ज़्यादा हो जाएगी। वन लाख नाइन्टी सेवन जो आई हमारी तैंतीस हज़ार छः सौ ग्यारह को हमने दो पे काटा, ठीक है, इस संख्या को, इस संख्या को काटने के बाद हमारा आया one lakh ninety seven thousand. उसको फिर हम तैंतीस हज़ार से फिर पाँच पे काटेंगे, ठीक है, तैंतीस हज़ार की हम पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आएगा something one lakh sixty five thousand, ये कट जाएगा तो यहाँ पे पाँच पे। उसके बाद जो वैल्यू आएगी ना वो हमारी आठ पे कटेगा, तो ये क्या बन गई टर्म हमारी टू फिफ्टी एट। हमें सिर्फ ये दो डिजिट मिल जाती तो ही बहुत था, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा टू फिफ्टी एट। देखो कैलकुलेशन में यहाँ पे आपको प्रैक्टिस करनी होती है, इसमें आपको कुछ नहीं करना होता, ज़्यादा कुछ नहीं था, मैं इसमें कुछ शॉर्ट नहीं बता सकता। ये जो हमारी वैल्यू आ गई इधर माइनस करने के बाद, इसको हमें इससे काटना है और वैल्यू निकालनी है। अब आप उसको पूरा सोल्व करो या थोड़ा सा समझ के कि यार मैं इसको दो पे काटूंगा तो कितनी वैल्यू आएगी, फिर पाँच पे काटूंगा तो कितनी वैल्यू आएगी, बस इससे थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन प्रैक्टिस होगी तो आप इजीली कर लोगे। उसके बाद ये क्वेश्चन है, when a number x is divide by a divisor it it is by a divisor it is seen that the divisor four time the quotient and double the remainder. If the remainder is 80 then the value of x बतानी है। X, when a number x, okay, divide by divisor, divide by a divisor, okay, it is seen that the divisor जो है वो फोर टाइम है किसका, क्वेश्चन का, ओके, इसका, एंड डबल है Question is double the remainder, जो ये क्वेश्चन है ये है रिमाइंडर का डबल, और रिमाइंडर अस्सी है, तो कर दो इसको सोल्व, इजी हो जाएगा। तो इसमें क्या करें क्या करें क्या करें, नहीं नहीं यहाँ पे क्वेश्चन डबल नहीं है, इसने बोला है जो डिवीजर है वो डबल है रिमाइंडर का। देखो यही चीज़ होती है लैंग्वेज थोड़ी पजल करने वाली। It is seen that the जो डिवीजर है वो फोर टाइम है क्वेश्चन का, ठीक है, और डबल यहाँ पे डिवीजर की बात हो रही है, यहाँ तक बात होगी पूरी, और डबल द रिमाइंडर, और डबल द रिमाइंडर, रिमाइंडर क्या अस्सी, इसका डबल कर दो एक सौ साठ। अच्छा फोर टाइम है ना, तो फोर टाइम है तो एक सौ साठ को आप चार से डिवाइड कर दो, चार चौको सोलह, चालीस हमारा आ जाएगा क्वेश्चन। अब तो आराम से सोल्व हो ही जाएगा, ये ऊपर वाली फॉर्म बन गई, आराम से हो जाएगा। कैसे देखो भाई, कैसे कटेगा, कैसे बनेगा, कैसे बनेगा, इसको थोड़ा सा पेपर को कर दो उधर, और ये बनेगा डिविडेंड, डिविडेंड हमारा ये हो गया, उसके बाद आएगा डिवीजर, डिवीजर 160 हो गया, गुना में आएगा क्वेश्चन, ये 40 हो गया, प्लस में आएगा 80, ये हो गया चार छः के चौबीस, चार एकम चार और दो छः, और ये हो गया एट्टी, चौदह चौंसठ अस्सी, ये है कहीं पे, ये है ना ऑप्शन ए, ठीक है, ये हमारा ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। ये क्वेश्चन भी पीछे वाला जो क्वेश्चन था उसी की तरह है। डिवीजर है इज ट्वेंटी टाइम, डिवीजर ये होता है, डिविडेंड ये होता है, क्वेश्चन ये होता है, रिमाइंडर ये होता है, ठीक है। डिवीजर जो है वो हमारा ट्वेंटी फोर टाइम है क्वेश्चन का, अच्छा जी twenty four time, okay, and eight time the remainder, जो डिवीजर है वो एट टाइम है रिमाइंडर का, okay ji. If the question is ये एटीन है, अठारह है, तो अठारह की चौबीस से मल्टीप्लाई कर दो, आठ चौके बत्तीस, तीन, ओके, सोलह, सोलह और तीन उन्नीस, और चार जोड़ दो तेईस, ये दो, दो एक दो, दो तीन चार, चार सौ बत्तीस ही आ गया। कुछ गलत तो नहीं कर दिया मैंने, नहीं सही है। उसके बाद और रिमाइंडर हमारा क्या है, आठ गुना है, तो चार सौ बत्तीस डिवाइड बाई आठ, चालीस पाँच आठ चालीस, तो भैया ये चला गया फाइव पे, बच गया तीन, आठ चौक बत्तीस, रिमाइंडर आ गया हमारा फिफ्टी फोर। इसको सोल्व कर दो, हमें ये निकालना है एक्स, ये हो जाएगा फोर थर्टी टू गुना में अट्ठारह प्लस में चौवन, कर दो यार सोल्व इसको। अब तो ये कितना आएगा, सोलह और चार, ये दस, ये तो जीरो सब में आ रहा है यार, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अठारह से कर दो यार मल्टीप्लाई, आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस, एक पच्चीस, आठ चौक बत्तीस और दो चौंतीस, दो तीन चार, कभी कभी ऐसे ही सोल्व करना पड़ता है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता। फिफ्टी फोर छः था ना, हाँ, दस, आठ और पाँच तेरह, आठ सात, अठहत्तर तीस, अठहत्तर तीस ये रहा ए ऑप्शन, ठीक है। तो ये थे पांच question. Thank you for watching this video. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो गाइज सब्सक्राइब करना।